Good morning everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 205 ही है ना UPPSC के लिए। और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जनरल साइंस के प्रश्नों पर। इंपॉर्टेंट है सारे के सारे प्रश्न, एनसीईआरटी से बनाए मैंने ये। और इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो है इस टेस्ट तक पहुँच सकते हैं। और इस सीरीज़ की आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो UPPSC के। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है मेरा, उस पर कॉल या WhatsApp कर दीजिए, जिसमें मिलेंगे आपको फुल टेस्ट, यानी एक टेस्ट में 150 प्रश्न होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है तीन मई और ईद का फेस्टिवल है, सभी को ईद मुबारक। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि मस्तिष्क में नहीं पाई जाती है? देखिए, ह्यूमन मस्तिष्क में तीन प्रकार की ग्रंथियां पाई जा, मानव शरीर में मतलब तीन प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती हैं। एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड, जिसको बोलते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि। दूसरी होती है हेक्सोक्राइन ग्लैंड, जिसको बोलते हैं बहिःस्रावी ग्रंथि। और तीसरी होती है मिक्स्ड ग्लैंड, जिसको बोलते हैं मिश्रित ग्रंथि। तो इसकी बात हो रही है एंडोक्राइन की। तो यहाँ पर पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी ग्लैंड, मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं इसको, मस्तिष्क में पाई जाती है। उसके बाद पिनियल और हाइपोथैलेमस, ये तीनों के तीनों एंडोक्राइन ग्लैंड हैं जो मस्तिष्क में पाई जाती हैं, लेकिन हाइपोथैलेमस जो है मस्तिष्क में नहीं पाई जाती। तो अंतःस्रावी ग्रंथि यानी एंडोक्राइन ग्लैंड और शरीर के विभिन्न भागों में स्थित हार्मोन स्रावित करने वाले जो ऊतक या कोशिकाएं हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, अंतःस्रावी तंत्र बनाते हैं, यानी एंडोक्राइन सिस्टम बनाते हैं। पीयूष ग्रंथि हो गई यानी पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, पिनियल हो गई और हाइपोथैलेमस, ये मस्तिष्क में उपस्थित प्रमुख अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं यानी एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं। नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन कायिक ऊतकों की वृद्धि कौमा परिवर्धन की क्रियाओं का निर्माण कर, नियंत्रण करते हैं? ऊतक को बोलते हैं टिश्यू। इसका उत्तर पीयूष ग्रंथि ही है यानी पिट्यूटरी ग्लैंड ही है, इसको मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं हम। तो पिट्यूटरी ग्लैंड से स्रावित हार्मोन जो है कायिक ऊतकों की वृद्धि कौमा परिवर्धन और परिधीय अंतःस्रावी ग्रंथियों की क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं। इस ग्रंथि को शरीर में मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये प्रश्न पूछा हुआ है। कुछ पूछना हो तो इस नंबर पर आप कॉल या WhatsApp कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, दुग्ध हार्मोन, दुग्ध निष्कासन हार्मोन जो होता है ऑक्सीटोसिन, उसका स्रावण किस ग्लैंड से होता है, किस ग्रंथि से होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, पीयूष ग्रंथि से ही होता है। तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स का स्रावण जो है पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा होता है। ऑक्सीटोसिन हमारे शरीर की चिकनी पेशियों पर कार्य करता है और उनके संकुचन को प्रेरित करता है, और मादाओं में यह प्रसव के साथ गर्भाशयी पेशियों के संकुचन और दुग्ध ग्रंथियों से मिल्क के प्रोडक्शन को जो है प्रेरित करता है।
नंबर फोर पर आ जाइए, पिनियल ग्रंथि के संबंध में कुछ स्टेटमेंट है, दो दो बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पिनियल ग्रंथि यह अग्र मस्तिष्क में स्थित होती है और इस ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन्स हमारे शरीर की दैनिक लय का नियमन करता है। यहीं अगर पश्च मस्तिष्क होता तो स्टेटमेंट गलत हो जाता पहला वाला। फिलहाल ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो पहला कथन सत्य है क्योंकि पिनियल ग्रंथि या पिनियल ग्लैंड अग्र मस्तिष्क के पृष्ठ यानी ऊपरी भाग में स्थित होती है। और दूसरा स्टेटमेंट भी सत्य है क्योंकि पिनियल ग्रंथि मेलाटोनिन हार्मोन्स का स्रावण करती है और मेलाटोनिन हमारे शरीर की दैनिक लय के नियमन का एक महत्वपूर्ण काम करता है। उदाहरण के लिए सोने जागने का चक्र हो गया, शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करता है। नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित हार्मोन्सों में से किसके संश्लेषण के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है? तो थायराइड, इसका उत्तर है बी। तो थायराइड हार्मोन के सामान्य दर से संश्लेषण के लिए जो है वो आयोडीन की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। नंबर सिक्स है, हमारे शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सी विकृतियाँ उत्पन्न होती हैं? गर्भ में विकसित हो रहे बालक की वृद्धि में अवरोध, बच्चों में बौनापन या मंदबुद्धि, और तीसरा है मूक वाधिरता। मूक का मतलब होता है गूंगा। देखिए बिल्कुल ये सब कुछ हो सकता है आयोडीन की कमी से शरीर में। तीसरा मतलब डी वाला वन टू थ्री सही हो जाएगा। तो हमारे शरीर में आयोडीन की कमी से जो है अब थायराइडता एवं थायराइड ग्रंथि की जो है वृद्धि हो जाती है और गर्भावस्था के समय जो है अब थायराइडता के कारण गर्भ में विकसित हो रहे बालक की वृद्धि जो है वो विकृत हो जाती है। इससे बच्चे की अवरोधित वृद्धि, क्रेटिनिज्म या बौनापन अथवा मंद बुद्धि और त्वचा असामान्यता, मूक वाधिरता आदि हो जाती है। और वयस्क स्त्रियों में अब थायराइडता जो है वो मेंस्ट्रुएशन साइकिल को अनियमित कर देता है। नंबर सेवन पर आ जाइए, किस हार्मोन्स के स्रावण में कमी के परिणाम स्वरूप वृद्धावस्था में शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर पड़ जाता है? ये कौन सा हार्मोन्स है? यह है थाइमोसिन हार्मोन्स बी। तो थाइमस ग्रंथि हमारे शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और यह ग्रंथि थाइमोसिन नामक पेप्टाइड हार्मोन्स का स्रावण करती है और थाइमोसिन जो है टी लिम्फोसाइट्स के विभेदीकरण में मुख्य भूमिका निभाते हैं, जो कोशिका माध्य प्रतिरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। बढ़ती उम्र के साथ थाइमस का अपघटन होने लगता है, परिणाम स्वरूप होता क्या है, थाइमोसिन का उत्पादन घट जाता है। इसी के परिणाम स्वरूप वृद्धों में प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया कमजोर पड़ जाती है।
क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। आपातकालीन हार्मोन्स या फ्लाइट हार्मोन्स या उड़ो लड़ो हार्मोन्स या फाइट और फ्लाइट हार्मोन्स किसे कहा जाता है? कई बार प्रश्न एग्जाम में पूछा हुआ है ये। इसका उत्तर है एड्रीनलिन, ठीक है, एड्रीनलिन। और इंसुलिन जो है अग्नाशय से निकलता है, बीटा सेल से। तो एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन ये हार्मोन्स किसी प्रकार के दबाव या आपातकालीन स्थिति में अधिक तेज़ी से स्रावित होते हैं और इसी के कारण ये आपातकालीन हार्मोन्स या युद्ध हार्मोन्स या फ्लाइट हार्मोन्स कहलाते हैं। ये दोनों हार्मोन्स हृदय की धड़कन, हृदय की संकुचन की क्षमता और श्वसन दर यानी रेस्पिरेशन रेट को प्रभावित करते हैं, यानी हार्ट रेट, रेस्पिरेशन रेट और हृदय संकुचन की क्षमता। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला, दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट है बताने के इनमें से कौन सा गलत है, गलत बताना है। देखिए अग्नाशय यानी पेनक्रियाज अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों ग्रंथियों के रूप में काम करता है। पेनक्रियाज तीन प्रकार की ग्लैंड बताई थी मैंने ऊपर, एंडोक्राइन, हेक्सोक्राइन और मिक्स्ड ग्लैंड, यानी अंतःस्रावी, बहिःस्रावी और मिश्रित ग्रंथि। तो जो अग्नाशय हमारा पेनक्रियाज है वो एंडोक्राइन और हेक्सोक्राइन दोनों ग्लैंड की तरह रूप में काम करता है। इंसुलिन हार्मोन्स का स्रावण यकृत से होता है और इंसुलिन एक प्रोटीन हार्मोन्स है। देखिए हमारे अग्नाशय में लैंगरहैंस के द्वीप एक सेल होती है, उससे तीन प्रकार की कोशिकाएँ निकलती हैं, अल्फा, बीटा और गामा। उन्हीं में से जो बीटा सेल होती है, ठीक है, उससे स्रावण होता है या इसका क्या बोलते हैं, इंसुलिन का। और अल्फा से हो निकलता है ग्लूकेगॉन, बीटा से निकलता है इंसुलिन और गामा से निकलता है सोमेटोस्टेटिन। तो बीटा वाला इंपॉर्टेंट है इंसुलिन, पूछते हैं इसको कई बार एग्जाम में। तो इंसुलिन का स्रावण यहाँ से होता है अग्नाशय से, जो अंतःस्रावी बहिःस्रावी ग्रंथियों की तरह काम करता है, इसलिए गलत है। दूसरा लीवर से नहीं होता, तीसरा वाला सही है। तो गलत अपने को ढूंढना, दूसरा गलत है। तो इंसुलिन हार्मोन्स का स्रावण जो है वो अग्नाशय यानी पेनक्रियाज द्वारा होता है। अग्नाशय अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों के रूप में काम करता है और अंतःस्रावी अग्नाशय लैंगरहैंस द्वीपों से निर्मित होता है। और साधारण मनुष्य में जो है, साधारण मनुष्य के अग्नाशय में लगभग 10 लाख से 20 लाख लैंगरहैंस द्वीप होते हैं, जो अग्नाशयी ऊतकों का एक से दो प्रतिशत होता है। प्रत्येक लैंगरहैंस द्वीप में तीन प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं, जिन्हें बोलते हैं अल्फा, बीटा, गामा सेल। जो अल्फा सेल होती है वो ग्लूकेगॉन, जो बीटा सेल होती है वो इंसुलिन और जो गामा सेल होती है वो सोमेटोस्टेटिन हार्मोन्स का स्रावण करती है। दसवां प्रश्न है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का उत्पादन होता है कहाँ से? कहाँ से होता है? ये निकलते हैं ओवरी से।
तो अंडाशय या ओवरी एक प्राथमिक मादा लैंगिक अंग है जो प्रत्येक मेंस्ट्रुएशन साइकिल में एक अंडे को जो है उत्पादित करते हैं। इसके अतिरिक्त अंडाशय दो प्रकार के स्टेरॉइड हार्मोन समूह का भी उत्पादन करते हैं, जिन्हें बोलते हैं प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। शरीर में ऑक्सीजन की अधिक आपूर्ति के लिए किन अंगों की कार्यशीलता बढ़ाना स्वाभाविक है? हार्ट रेट, रेस्पिरेशन रेट और वृक्क वाहिनियों में ब्लड फ्लो, यानी किडनी की वाहिनियों में ब्लड ब्लड फ्लो, रक्त प्रवाह, ये सभी है, ठीक है, तीनों के तीनों। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. तो जब हम शारीरिक व्यायाम करते हैं तो पेशियों के संचालन हेतु ऊर्जा की आवश्यकता होती है, एनर्जी की आवश्यकता भी बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की आवश्यकता में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, ऑक्सीजन की आवश्यकता में वृद्धि हो जाती है, मतलब शरीर चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन शरीर को मिले और शरीर में ऑक्सीजन भी अधिक आपूर्ति के लिए, शरीर में ऑक्सीजन की अधिक आपूर्ति के लिए heart rate, respiration rate, heart rate एवं ब्लड फ्लो जो है किडनी में बढ़ना जो है, उसकी दर बढ़ना जो है स्वाभाविक है। ठीक है, इसलिए सारे के सारे करेक्ट हो गए वो। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा मानव केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत सम्मिलित है? यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंतर्गत आता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, मेरु रज्जु और मस्तिष्क, तो ए और बी दोनों हो गया इसका आंसर डी। तो मानव का तंत्रिका तंत्र दो भागों में विभाजित होता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और परिधीय तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड सम्मिलित होते हैं उसमें, जहाँ सूचनाओं का संसाधन एवं नियंत्रण होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई किसे कहा जाता है? न्यूरॉन को कहा जाता है, तंत्रिकोशिका। तो न्यूरॉन को तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कहते हैं। न्यूरॉन एक सूक्ष्मदर्शी संरचना जो तीन भागों से मिलकर बनती है, कोशिकाएँ, तंत्रिकाक्ष, द्रुमाक्ष। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। तंत्रिका के अंतर्गत तंत्रिका आवेगों का एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक न्यूरॉन तक संचरण किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? सिनेप्सिस के द्वारा होता है। डी है इसका आंसर। तो तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत तंत्रिका आवेगों का एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक संचरण सिनेप्सिस के द्वारा होता है और एक सिनेप्सिस का निर्माण पूर्ण सिनेप्टिक न्यूरॉन तथा पश्च सिनेप्टिक न्यूरॉन की झिल्ली द्वारा होता है, जो कि सिनेप्टिक दरार द्वारा विभक्त हो सकती है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। और सिनेप्स जो है दो प्रकार के होते हैं, विद्युत सिनेप्स और रासायनिक सिनेप्स।
नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, हमारे शरीर का तापमान एवं खाने पीने की क्रियाओं का नियंत्रण निम्नलिखित में से किस भाग के द्वारा होता है मस्तिष्क के? ये प्रश्न कई बार पूछा है एग्जाम में, ऐसा नहीं है यूपी PCS में और भी दूसरे एग्जाम में पूछा है, और इसका उत्तर है हाइपोथैलेमस। तो देखिए मनुष्य के मस्तिष्क को मतलब ब्रेन को तीन भागों में विभाजित किया जाता है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। जो अग्र मस्तिष्क है वो सेरेब्रम, हाइपोथैलेमस थैलेमस और हाइपोथैलेमस का बना होता है, ठीक है। और हाइपोथैलेमस में कई केंद्र होते हैं जो शरीर के तापमान, खाने पीने का नियंत्रण करते हैं, और इसमें कई तंत्रिका स्रावी कोशिकाएं भी होती हैं जो हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स का स्रावण करती हैं। तो अग्र मस्तिष्क के कितने भाग? तीन भाग। मनुष्य के मस्तिष्क के कितने भाग? तीन भाग, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क। और जो अग्र मस्तिष्क होता है वो बना होता है किसका? सेरेब्रम का, थैलेमस का और हाइपोथैलेमस का। और यही सबसे बड़ा भाग है शरीर का, शरीर के ब्रेन का। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। मेड्यूला अब्लांगोटा पश्च मस्तिष्क का भाग है। श्वसन, हृदय परिसंचारी प्रतिवर्तन, परिसंचारी प्रतिवर्तन और पाचक रसों के स्राव के नियंत्रण जो है, नियंत्रण केंद्र जो होते हैं वो, वो मेडुला अब्लांगोटा में उपस्थित होते हैं। बिल्कुल ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो मानव मस्तिष्क का पश्च मस्तिष्क भाग जो है वो पोन्स, अनुमस्तिष्क और मध्यांश यानी मेडुला अब्लांगोटा का बना होता है, ठीक है। मानव मस्तिष्क के ऊपर कितने भाग थे? तीन भाग। इसमें जो पश्च मस्तिष्क है वो पोन्स, अनुमस्तिष्क और मेडुला अब्लांगोटा का बना होता है। और मस्तिष्क का मेडुला अब्लांगोटा मेरु रज्जु से जुड़ा होता है, यानी स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा होता है। मेडुला अब्लांगोटा में श्वसन, हृदय संचारी परिवर्तन और पाचक रसों के स्राव के केंद्र जो है नियंत्रण केंद्र होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मानव मस्तिष्क का सर्वाधिक विकसित भाग है? तो जो अग्र मस्तिष्क है वही मानव मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग है, जिसमें सेरेब्रम, ठीक है, थैलेमस और हाइपोथैलेमस तीन थे। तो अग्र मस्तिष्क जो है मानव मस्तिष्क का सर्वाधिक विकसित भाग है। विकसित बोलना चाहिए था उस समय, बड़ा नहीं विकसित। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आइए, नेत्र की विभिन्न परतों के संबंध में दिए गए युग्मों पर विचार करना है। बाहरी परत को रक्त पटल, मध्य परत को श्वेत पटल, आंतरिक परत को दृष्टि पटल। बताइए। बाहरी परत होती है कोराइड, गलत है। आंख की बाहरी परत होती है स्केलेरा यानी श्वेत पटल, और मध्य परत होती है रक्त पटल यानी कोराइड, तो पहले दूसरे हो गए दोनों गलत। आंतरिक परत रेटिना होती है यानी दृष्टि पटल, ये सही है। तो सही सुमेलित है, केवल तीसरा वाला सही सुमेलित है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी।
तो केवल डी सही सुमेलित है। देखिए, वयस्क मनुष्य के नेत्र जो है लगभग गोलाकार संरचना है और नेत्र की दीवारें तीन परतों की बनी होती हैं। बाहरी परत घने संयोजी ऊतकों की बनी होती है, जिसको बोलते हैं स्केलेरा या श्वेत पटल। मध्य परत को कोराइड बोलते हैं, यानी रक्त पटल, और जिससे अनेक रक्त वाहिनियाँ होती हैं, जिसमें अनेक रक्त वाहिनियाँ होती हैं रक्त पटल में, और यह हल्के नीले रंग की दिखती है। आंतरिक पटल यानी रेटिना को दृष्टि पटल कहलाती है वो, ठीक है। अच्छा, जो आँख का ट्रांसप्लांट होता है उसमें कौन सा भाग जो है चेंज करते हैं, वो भी एग्जाम में कई बार पूछा है, तो कॉर्निया बदला जाता है, ठीक है। कॉर्निया का ट्रांसप्लांट किया जाता है, रेटिना लगाकर और स्केलेरा लगाकर, ये सब गलत मत कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। मानव मस्तिष्क के कौन से भाग में स्मरण क्षमता यानी मेमोरी कैपेसिटी होती है? किसमें होती है memory capacity? Cerebrum, thalamus, hypothalamus, ये तीनों अग्र मस्तिष्क के भाग हैं, ठीक है। तो क्या है इन तीनों में से इसका उत्तर? इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, सेरिब्रम। तो सेरिब्रम या हिंदी में बोलते हैं इसको प्रमस्तिष्क, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है तथा मस्तिष्क की सभी जटिल क्रियाओं जैसे कि स्मरण हो गई, संवेदी सहभागिता और संपर्क सूत्र आदि के लिए भी उत्तरदायी है ये। बीसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग मास्टर क्लॉक की तरह काम करता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम का जो हाइपोथैलेमस है वो मास्टर क्लॉक की तरह काम करता है। तो हाइपोथैलेमस हमारे तंत्रिका तंत्र में मास्टर क्लॉक की तरह काम करता है और हाइपोथैलेमस में कई केंद्रक होते हैं जो शरीर के तापमान, खाने पीने का नियंत्रण करते हैं और इसमें कई तंत्रिका स्रावी कोशिकाएँ भी होती हैं जो हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स का स्रावण करती हैं। देखिए, सेरिब्रम या प्रमस्तिष्क गोलार्ध का आंतरिक भाग और अंदरूनी अंगों जैसे कि एमिगडाला, हिप्पोकैम्पस आदि मिलकर आदि समूह मिलकर जो है एक जटिल संरचना का निर्माण करते हैं जिसको बोलते हैं लिम्बिक तंत्र, ठीक है। और यह हाइपोथैलेमस के साथ मिलकर लैंगिक व्यवहार, मनोभावनाओं की अभिव्यक्ति जैसे कि उत्तेजना हो गई, खुशी, गुस्सा और भय आदि का नियंत्रण करता है। तो इन सब चीज़ों का सार क्या निकला? हाइपोथैलेमस, ठीक है। मास्टर क्लॉक की तरह काम करता है कौन? हाइपोथैलेमस। तो ये बीस प्रश्न थे जनरल साइंस के, इंपॉर्टेंट है न केवल यूपी PCS के लिए बल्कि किसी भी स्टेट PCS के लिए दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। और कुछ एक आधा प्रश्न इसमें ऐसा भी हो सकता है जो नीट, ठीक है, यूपीएमटी जैसा हो सकता है, लेकिन वो एक सिलेबस का हिस्सा है, उसको भी रखना पड़ता है। जैसे वो सिनेप्सिस वाला एक प्रश्न था जिसके पूछे जाने की संभावना ना के बराबर है।
लेकिन कोर्स भी कंप्लीट कराना साथ साथ। तो चलिए इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। इस सीरीज़ की आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, कॉल या व्हाट्सअप करके, जिसमें मिलेंगे आपको 20 से ऊपर full test PDF with explanation के साथ। उसका पेड ग्रुप बना रखा है Telegram पर, जिसमें 400 से ऊपर मेंबर आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, बेनिफिट देगा लास्ट टाइम की प्रैक्टिस के लिए। बाकी यूट्यूब के जो टेस्ट हैं डेली के, इनको तो फॉलो करना ही है। एग्जाम से पहले दो से तीन बार इनका रिवीजन हो जाना चाहिए कैसे भी।